कि देखो प्रची कि मैगनेटिक इफेक्ट कि ऑफ करेंट कि अप्लिगेशन कि ऑफ कि बायोट सेवर्ट लो अब आपके बास है वायोट सेवर्ट लो और आपने अप्लाई करना है आपके बास है स्ट्रेट करेंट करेंट करेंग कंडुक्टर और इंफिनाइट लेंथ ठीक है अब आपके बास बायोट सेवर्ट लो के अंदर जो आपका अप्लिकेशन स्टी तो सब्सक्राइब इस सब्सक्राइब लोग और आपके बास मार्ग अभी इस्टेट करेंग कंडुक्टर भी बाइट सब्सक्राइब लोग की अप्लिकेशन है तो आपने इसे सब्सक्राइब लिया इंफाने लेंफ वाला कंडुक्टर जैसे आपके बास कोई यह जा रही है तो उस टाइप का वायर है आपका वो कहलाता है आपका इंफानेट लेंफ वाला वायर ठीक है अब आपने उस वायर से प्योंट्ट जो की आडिस्टेंस पर ने इस पॉंट्ट पर रिच्ट के तो यह डिस्टैंस परपेडिक्स से तो पॉइंट आपके बस ए है, ए पॉइंट से, बी पॉइंट तक गया तो ऑ से बी डिस्टेंस है, वो कितना आपके पास L है, आपने छोटा पॉष्णा करज़ी दे अगरा, वो कितना आपके पास में DL है, आपने का अगरा इस बी को इस पी से जोईन कर दिया, मुनोड अपॉर फॉर पाई डी एल साइन थीटा और अपॉन में कितना होगा आपके पास एकसे स्वाई ठीक है जी एकस क्या होगा बी से लिकर पीदा का डिस्टेंस अब देखो सबसे पहले चीज़ थीटा का और फाई का जो सम है कितना होगा 90 डिगरी यहां से थीटा इस से गोश्टू कुतना निकल कराएगा आपका 90 डिगरी मैनस फाई अब आप बस एक छोटी चीज़ याद रखो मुझे महाँ पर सैन थीटा था तो मैंने यह लिखा सैन थीटा तो सैन थीटा कितना होगा आपके बास सैन नैंटी मैनस फाई सैन नैंटी मैनस फाई क्या बन जाएगा आपके बास कॉस्फाई अब आप आगे कॉस्फाई पर तो आपके बास जो कॉस्फाई होगा वोगा बेस कॉस्फाई होगा बेस कॉस्फाई होगा बेस कॉस्फाई है आपके बास आर अपॉन एक्स तैसे एक्स इस इकोस्टू कि का प्रक्रीन दर्सक्राइप को यहां है अब आज़ये हैंसे लिए खुए है कि टो डी। आपके वस से ट्लासे को आभड़े सोटी इसको ट्लाइस का इस को toi कि थिए पूर्ट diff बाजो सब्सक्राइब आघया हो सब्सक्राइब हम यह दsung लाजां सब्सक्राएब तो 10 5 इस घोस्तूर्ट परपेंडिकलर अपन बेस तो सेट फाइज इस परपेंडिकलर अपन पर यहांसे एल इस जिगोस्तूर्ट पितना होगा आइज 10 5 कि मुझे डी अपोंट डीफाइज इने हैं बुझे डील खत्म करना है इसलिंग उसको डिपन्ट यह घ्या तो यहां अब देखो में बस टील की वेल्यू कितने निकली आपके बास आप सेक इसक्वार फाई और दीफाई इब रिकॉल करेंगे थी तरी निकाला है अपने बन निकाला है अब आपके बास जो मैटिफिल्ट डीवी थी वह है आपके बास म्यूड़ अपॉर upon लो फूरवफाया है कि आपका ऐसी लिखाना अब डियल की इसी लिखा आप फीन आये सक्टार्ट फाई और द फाई यह डिल की जगाई यह आप में 3T C autant स्क फाई अभी आपने लिखा दे miał एक सक स्क्ट अपका Our ќ है और सेतीट आना वाइस आपकी पॉर्ऩ confess right आप देखो क्या होगा आपको एक आर कैंसिल आउट हो गया आपका सेक्सक्वार पूरा पूरा कैंसिल आउट हो गया आपके बास जो मार्टिक फिल्ड डी भी है वह है मुनोड अपॉन फॉर पाई आई अपॉन आर ठीक है इंटीग्रेशन में अब आपके बास बचा है कॉस आप देखो आप नीचे की कि तरफ देखा होता तो यह एंगल होता आपके पास में अगर माइनस का फाइल न जानो कि अगर एक डारेशन में ग्लॉक्वाईस है तो दूसरी डारेशन में कैसी है एंटी ग्लॉकवाईस तो ग्लॉक्वाईस अगर हमारे पास बनेगेटिव तो गजांट गाने कटेव को लिखा HO 5D और और हे जो वोपर के आंगिल आपके बास इसको हमाने प्लस का फाइटा लिखा को हुआ विए ठीक है तो माने साओ नएफ नहीं पने इसी कोड़ने नियांद है निनाल शाहीं है फाइडिक है यह आप ने इसलिदियों किया इसको में लिएखां इंटिकेशन डीवी का कितना बिर अब का बेइए अब कितना है आपके सो इंधिक तो इसकी in डिट है और नमाइनस डिकर आंड normal डित होसे प्लेस फाइवन से लेकर प्लसके फाइवेग्या डिकर और अीडिके दूप unser से यह वह Unter नेगा बीजी को इस्टू मूनद अप्वोर फूरपाई अब आपून आर साइन फाइड वॉग निखाल दो प्लस में कितना होगा साइन फाइब थीक है इसको बॉक्स अब आपके बास है पॉर इन्फानाइट लेंध पॉर इन्फानाइट लेंध अगर इंफानाइट तो फाइवन नीचे जाएगा और फाइटो उपर है आप समझके चलो कि अगर आपके पास एक कंड़क्टर है और आप यहां पर हो और आप इसको ऐसे करके सीधा देखते हो तो कोई एंगिल बनेगा ऐसे देखोगे तो कोई एंगिल बनेगा आप आगे जाओगे तो यह यह माक्सिम्म जो सकता है हाइर साथ में जाकर यह नहीं हो सकता आपके बाइस तो अब आप इंफानेट लेंथ के लिए आपने कहले का फाइबन इस इक्वेस्टू कितना है फाइटू इस इक्वेस्टू के तरिक आपने अब जो आपके बस्याटिक बी ओगी योगी मुणोड अपन फूराइब अपन आर सैंड नाइटी ब्लस और प्लस वन कितना होका अब के पास में तो उतलं तो में इस इपर सो कितना होका म्यूनओ अपन फूरपाई योग आपके बस टू आईपन में आर मैं इंगर करा ठीक है पुड़ाउट है पका सब्सक्राइब है अब एक टॉपिक है हमारा इससे कहते हैं आपके पास एंपियर्स सब्सक्राइब लोग तो एंपर सब्सक्राइब लोग से क्या करते हैं कि लाइट इंटीगरल ऑफ मागाटिक फीड़ लाइन इंटीगरल ऑफ मागनेटिक फील्ड इस मुनोड टाइम्स दी करंट एंड क्लोज्ट इन्हें गिवन वायर यापके पास लूप ठीक है तो इसका मतब होता है कि अगर मैटिफिल्ड भी है मैटिफिल्ड के अंदर कोई लूप है उसकी लेंद्ध कितनी अडियल उनका आपने लाइन इंटीगरल किया तो वह का मुनोड टाइम्स उस करेंड के जो उन्होंने एंक्लोज करता है ठीक है आप देखों हमारे इसके प्रूफ पर आगए तीक है फॉर सेख ओफ कन्वीनियंस कि वी कि टेग कि ए इस्ट्रेट करेंट केरिंग कंड़क्टर कि टीक है एंड इंसाइड इस कि मैगनेटिक के फील्ड वी एज्यूम ए लूप एक हमें लूप को कंसिलर किया तो यह हमारे पास एक स्टेट करेंट के कि आपके पास आई है इसके चार्व तरफ इस तरीके से माइटिक बनती है वह कितने आपके संब्सक्राइब जहां पर भी आप जाओगे माइटिक ऐसे करके जाएं ठीक है अब आपने क्या करना है जहां से मिसके सब्सक्राइब इसके पास आ रहे हैं आपने यहां पर एक स्टेट पूर्शन कंसिटर कर रहे हैं कि छोड़ा सा पूर्शन आपके स्केंदर देल कंसिटर कर लिया है अब देखो हमारे पास क्लोज इंटीगरेशन हमने के लिखा बी डॉट डियल इस जिगोस्तों कितना होगा अब आपको मैटिफिल्ड मैटिफिल्ड बी के लिए निकालनी है आपने भी पीछे निकाला था कि अगर स्टेट करन के निकाल रेक्टर होता है तो मैटिफिल्ड होते ही मिरूट अपॉन फूर्पाई तू और साथ में कितना आपके बस्में डियले और यह कितना गॉंप सेमें आपन फूर्पाई बाहन निकाला यह वह आपके बस डूए अपॉन में आउस को इंडिट करेंगे तो कितना होगा अब देखो आपके बस टूपैसे टूपैस पूर्पैश्ट कर जाएगा वह इसलाह पहले थी आपको पहले भी कि आप काटी मत ठीक है कि अच्छा यहां तो काट दीजिए कि प्रूफ करना है फूर्पाइग अंसे लाट हो जाएगा आज से आर कट जाएगा तो कितना बंजाएगा मियोड आई यह पार्ट हमारा प्रूट होगा जो हूं करना चाहते थे कि कि ल प्रूप के लिए बी डॉट डियल कितना बनती है आपका मियोड आई बनती है ठीक है पॉंसेप्स नंग रहा है आप देखो इसकी एक अप्लिकेशन है और वह अप्लिकेशन आपके बास में सॉलनवाइट सॉलनाइट की वाद आपके बास एक टूप लाइक इस्ट्रक्टर जिसके अंदर अंट अंट्रेंस है आपके बास आपने बांड कर दिये किसी एक सेल से आप इसके अंदर करेंट फिलो कराऊगे सपोस्वरों एंटी कि लौप आजएशन में करेंट फिलो कर रहा है अपका तो anti-clockwise direction में होगा जिसमा करनदा आपका SF लोगर रहोगा वो लूप बनेगा North Pole अगर आपके जीज़ को एक set से देखते हो anti-clockwise है तो दोसी set उसकी कैसे बती clockwise होती है तो वहाँ पर जो क्रणर लूप बनेगा कैसा में आफके बस एस बनेगा एसका मतब्र होती है कि आपके बस सौथ्पोल तो यह चोब आपके पतीज़ के नौध बनेगा आपका सौथ पोल में यह सब्सक्राइब कि मैंटिफीद है नौर्थ पोल से निकलेंगी सब्कों मेंटर करेंगी और यह ऐसे जाएगी आप कि आ हुआ है कि चीज़ें ने आप देखो हमारे को हमने कंसिडरिंग ए लूप PQRS एक लूप अपने काशिटर करा करना है PQRS इनसाइड दा मागनेक्टिक फिल्ट गानना अबने क्लोप कर सम पार्ट उसक्टर लूप लाइं इनसाइड दा solenoid and sum outside it तो कुछ पार्ट लूप का इसके अंदर लाई करता होगा और कुछ पार्ट लूप का इसके भार लाई करता होगा तो यह आपने PQRS लूप को consider किया तो आप P से Q जाओगे Q से R जाओगे R से S जाओगे और S से क्या जाओगे आप P जाओगे यह लूप आपने consider किरा PQRS ठीक है आप देखो सुनो close integration अब धान समझा हम ही क्या करना है close integration B.DL का PQRS लूप के अंदर तो क्या होगा close integration यह कितना होगा आपके परस B.DL पहले P से लेकर कांदब होगा Q तक क्यों था क्यों किरोगा close integration लूप लूप कयों को तो कहा ठोग का R तक क्यों किरोगा आपके आपके किरोट आपके अट लूप के ऐस independent पापा किरोगा आपके लूप लूप आपके लूप लूप कर अच號 पर वंह पर हम किरो हम penal cookie इंकंवेません जब आप P से लेकर Q की बात करोगे जब आप P से लेकर Q की बात करोगे तो कितना हब किसमें close integration B की वैल्यू डील की वैल्यू ठीक है और P से लेकर कहा था क्या आपके इसमें क्यू था और साथ में कहते हैं कॉस आपके बाद 0 डिगरी क्योंकि स्टेट लाइन है तो यह जो बनेगा आपके बाद यह तो मैंटिफिट भी बनेगी और क्लोज इंटीग्रेशन बी डॉट डी यह कहां से लेकर क्यूं से लेकर आप अब आप ले दो तो मैंटिफिट आपके स्टेट जा रही है और क्यों से लेकर आरक कैसा है यह परफांदिक ब्याज़ है उसके बीच हुएक के 90 ग窩िरी होगा तो अब आप इसको क्या लिख होगे यह योग आप की बस क्लोज एटीग्रेशन बीग वैलियू और यहग आपके बैस डीग्रीउ और उसके साथो आपके बैस स्टाज नाइ तो आप आप से लेकर ऐसा आप जा रहे हो लेकिन इस जगह कर आप देखोगे मेंटिक फ्रीलेंस की प्रपर्टी होती है दे ओरिजिनेट्स फॉम दा नॉर्ट पूल दे एंड्स एड़ शॉथ पूल एज मच पॉसिबल दे एक्सपेंड इन दा फ्री स्पेस तो आपके बास नियर दा सॉलनाइड नियर दा अक्सिस ऑसॉलनाइड आउटसाइड दा सॉल होती है जीरो होती है तो आप इसी बता होगे आपके बास में इस देगा सॉलनाइड की एक्सिस के पास ठीक है आउटसाइड आप दस सॉलनिवाइड इस जीरो है ठीक है इस जीडो तीज बनके आपके बास अब आप एस से लिगर खाप सब्सक्राइब आपका नाइंटीडिगरी का इंगल बन गया अब आपके पास यह बनेगा आपके पास इन्टीग्रेशन एस लेकर पी यह बनेगा आपके पास बीडॉट डी इस इकोल सो कितना बन गया आपके पास क्लोज इंडिगेशन एस से ले करती बी की वैल्यू डी एल की वैल्यू और कितना होगा कॉस्ट 90 डिग्री आर्सर कितना कि जीरो आगे कि यहां तक किसी को सब्सक्राइब कि अच्छे हैं हमने देखा कि जब हम से पूट करेंगे क्लोज इंटिग्रेशन कि वी डॉट डियल तो यह कितना होगा आपके पास पहले आपके इसमें प्लोज इंटिग्रेशन था पीस से लेकर क्यों तक भी डॉट डियर फिर आपका क् पार से लेकर एस ततर कितना आपके पास बी डॉट डीयल और फिर उसके बाद क्लोज इंटिग्रेशन था आपके पास में ऐस से लेकर पीडियल तो अब आपने जो पहले पी से लेकर क्यों ताक उसकी वेलोज निकलने थी बीइंट्वेल अगले वाली की जीरो एककोडिंग टूबाइयोट सेर्कुटल लो कि हमारे पास यह जो बीडायोट्ट डी जिंडेशंच हमारे पास जो तो बी डॉट डील है यह कितना होगा मुणोट टाइम सिस जितना भी करेंट आपके पास इसके अंदर होगा तो अगर हर लोग में करेंट आई और ऐसे मेरे पास में एन लूप से तो कितान के बी जिकोस्तों मेरा नाई बन गया एन को मैं बड़ा लिख मगा क्योंकि सारे लोग लेकर चल रहा हुआ है ना जित्ते बीडियों तो मिरोड एन आई बन गया हमारे पास ठीक है अब इसकी वालव को मैंने पूट कर दिया म्यू नॉट नंबर और टन्स एन इंट तो आई बन गया आपके बास मैं मैंने मैंने फिल्ट भी यह हमारी मैंने फिल्ट और एन का मतलब है नंबर ओफ टन्स पर यूनिट लैप ठीक है के लिए अच्छा देखूं अब सुलनाइट की एक हास है थी कि सुलनाइट से जैसे में निकल दी तो आदी मैं इसको टॉराइड मना दो टॉराइड होती है आपके पास एंड सॉलनाइट तो उसमें के वतायव कि आपने सुलनाइट को ऐसे घुमाया और ऐसे सामने लेकर आगे मतलब जो सीडिया आपके बास स्वेशा थी उसकी ट्यूब को आपने घुमाया और इसके दुनाइट को द तो यह होगा आपके बस नौर्पोर और यूगा सौथ को मैटिविड डिरेक्ट नौर से सौथ में जाएगी और इसी के अंदर बहुती रहेगी बहुती रहेगी बहार मैटिविड लॉस्ट ही नहीं होगी तो ब्रेकर्णी होगी दो पर्ट्स में तो जितनी मेटिविड आप तो जो सुनुराइट की लेंद्थ थी वह आपके असमें टू पाई स्मॉल आप बन चुकी आपके पैसे मुझे टोराइड आपने बनाई थी पूल उसके रीडियस बांगे सब कुछ दूखसी है ठीक है पर एंधर अल्थन लेंद्थी हमारे पास एनपॉन एलमें लेंद्थ लेंद्थ की बन गए आपके पास टू पाई स्मॉल आप देखो इसी के अंदर एक लास्ट टॉपिक है उससे माग्टि एफेक्ट और करेंट आपको खतम हो जाएगा फिर अग्राइट इसका फोर्स है ठीक है वो भी इसी के इदर एक स्क्लास में अब सबसे बिए चीज ज फिल्ड दू दू एस्ट्रेट करेंट करेंट कंड़क्टर को इंफिनाइट लेंथ ठीक है यूजिंग करेंट एंपियर कि सब्सक्राइब कि अब एंपियर लॉग को यूज़ करके मैटि फिल्ड निकाल लिए आपमें इंफिनाइट स्टेट करेंट करेंग कंड़क्टर के लिए तो देखो हमने करेंगा करेंग करेंग कंड़क्टर करा यह कितना आपके बास आई है इसके नदर कोई मैटिफिट बनी इसकी इस मैटिफिट की वैल्यू कितने बास लोगा क्योड इंटीग्रेशन अब करें बीकी इंडी इंटीट इसम्ट हो गया है न कोई इसकी वैल्य हो गई और साथ में कितना हो डिग्री इस इक ऊचना हो फिर रिप्रम मीमिन और आई के यह कोलोगा आपने क्या करा, close integration में B की value और आपके बाश में DL की value is equal to कितना होगा, मुलार आई बनागी, matterfield की value की अपने भाह निकाला, integrate की सोकर आपने DL को गरा, integration आपके बाश में DL का कितना निकलेगा? आपके बाश 2.5 निकलेगा? इंटिकेशन डियल के कितना निकलेगा टूपाई स्मॉला इस इकोस्तों कितना मुणोड एंटू आई है तो आपके बास मैंटिफिल्ट बी की जो वैल्यू है वह की मुणोड अपॉन टूपाई कि आई अपॉन में कितना होकार होगा कि बीकी वैल्यू आपने टू से रिवाइट कर दिया तो मुणोड अपॉन फूर्पाई बन गई यह कितना हों गया कि इसमें टू आई अपॉन स्मॉला अपॉन ठीक है यह एंपर सर्कृटर लोह से निकाल दिया हम लोग ने मैंटिफि कि ए कौल झार से ज लोड़न सत्थ?